नमस्कार, मैं रौनक शुक्ला, Prime News24 में आपका स्वागत है। खबर राजस्थान से है। राजस्थान में नर्सिंग छात्र संगठन ने दी चेतावनी। नर्सिंग छात्र संगठन के जिला अध्यक्ष अशोक रावल के नेतृत्व में आज जिला कलेक्टर महोदय को मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में बताया कि नेशनल हेल्थ मिशन के अंतर्गत राजस्थान सरकार के द्वारा कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर सीएचओ के 2500 पदों पर दिनांक 16 मई 2019 विज्ञप्ति जारी करके सैकड़ों बेरोजगार नर्सेस से आवेदन लिए गए, जिसकी परीक्षा 22 छः 2019 को तय की गई थी। लेकिन भ्रष्टाचार के चलते दिनांक 20 छः 2019 को सरकार के द्वारा नोटिस जारी करके इस भर्ती को रद्द कर दिया गया। आज की दिनांक दिनांक तक राजस्थान सरकार के द्वारा इस भर्तिया प्रक्रिया के बारे में दोबारा कोई नोटिस जारी नहीं किया गया, जो कि राजस्थान की बेरोजगार नर्सेस के साथ नाइंसाफ़ी है। बेरोजगार नर्सेस को इंसाफ दिलाने के लिए इन पदों पर दोबारा विज्ञप्ति जारी करके भर्ती को पूर्ण किया जाए। राजस्थान में पिछली सरकार द्वारा जो भर्ती निकाली गई, उन सभी भर्तियों को पूर्ण करते हुए कम से कम बीस हजार पदों पर लिखित परीक्षा से नर्स ग्रेड सेकंड की भर्तियां की जाए। माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश व केंद्र सरकार के दिशा निर्देश द्वारा प्राइवेट हॉस्पिटल में नर्स का वेतनमान कम से कम बीस हजार प्रतिमाह होना चाहिए, लेकिन राजस्थान राज्य में आज भी नर्सेस को पाँच से सात हजार प्रतिमाह वेतन दिया जा रहा है, जिससे उनका आर्थिक एवं मानसिक शोषण हो रहा है। इसलिए जल्द से जल्द कमेटी गठित कर इन आदेशों को लागू किया जाए, जिससे नर्सेस के शोषण को रोका जाए जा सके। नर्सिंग स्टाफ अपनी डिग्री व डिप्लोमा प्राप्त करने के लिए चार से पाँच साल का समय लगा देते हैं और लाखों रुपए खर्च कर देते हैं, लेकिन अधिकार के नाम पर उनके पास कुछ नहीं है। वह गांव में बैठे झोला छाप डॉक्टर, जो कि आज दसवीं पास है, वह गांव की भोली भाली जनता के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ करते हैं। इन सबको देखते हुए नर्सिंग स्टाफ को मेडिसिन रखने व लिखने का अधिकार दिया जाए, जिससे एक स्वस्थ राजस्थान का निर्माण करने में नर्सिंग स्टाफ अपना योगदान दे सके। नर्सेज की विभिन्न मांगों को जल्द से जल्द निराकरण नहीं किया जाता है तो संगठन को राजस्थान के हर जिले से धरना प्रदर्शन एवं भूख हड़ताल जैसे कदम उठाए जाएंगे। Prime News24 से मनीष सेवक की खास रिपोर्ट।